हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? होप कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं अपने एकदम नए सब्जेक्ट को पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है दोस्तों gst यानी गुड्स एंड सर्विस टैक्स। दोस्तों gst को पढ़ने से पहले आपको पता होना चाहिए कि gst क्या होता है, gst के पहले क्या होता था, एंड बेसिकली gst आपको पता होगा कि एक टैक्स होता है। अब दोस्तों टैक्स क्या होता है, यानी कि आपको कंप्लीट नॉलेज गेन करनी होगी अगर आपको gst के बारे में जानना होगा, ठीक है। तो आज हम अपने सिलेबस के फर्स्ट चैप्टर को पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। आज अपने फर्स्ट चैप्टर का दोस्तों नाम है Indirect Tax, ठीक है। आप कहोगे सर आप तो gst पढ़ाने जा रहे थे, तो ये Indirect Tax कहाँ से आ गया? क्योंकि बेटा जो टैक्स होता है ना, वो टैक्स दो टाइप का होता है, एक होता है डायरेक्ट टैक्स, एक होता है Indirect टैक्सेस, ठीक है। अब दोस्तों टैक्सेस होते क्या हैं, अब पहले समझो यहाँ पे कि ये टैक्स क्या होता है, ठीक है। अब दोस्तों टैक्स का मतलब क्या होता है, ये आपको दिखाई दे रहा है टैक्स। दोस्तों टैक्स एक टाइप का कंपल्सरी पेमेंट होता है। क्या होता है? कंपल्सरी पेमेंट, ठीक है। इसको आप चाहो तो नोट भी कर सकते हो, ठीक है। ये एक टाइप का कंपल्सरी पेमेंट होता है, ठीक है, ओके। कहता कौन है, ठीक है, it is a compulsory payment made by the citizen of India to the government of India. यानी भारतीय नागरिक क्या कहते हैं, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को कंपल्सरी टैक्स यानी पैसा पे करते हैं उसको बोलते हैं टैक्स। यानी कि टैक्स यानी कि वो पैसा जो कि एक कंपल्सरी पेमेंट है, देना ही पड़ेगा आपको भैया, ठीक है। कौन देता कौन है? Citizen of India to the government of India, okay. अब दोस्तों टैक्सेस के दो टाइप होते हैं, एक होता है आपका डायरेक्ट टैक्स, ठीक है, ओके, और दूसरा दोस्तों आपका होता है Indirect Tax, ठीक है, ओके। अब दोस्तों gst तो अभी अभी आया हुआ है, gst से पहले कौन सा टैक्स हुआ करता था? तो पहले एक बात को समझियो, आपका जो gst है वो कौन सा टैक्स है? एक Indirect Tax है। सबसे पहले आपसे एक यही क्वेश्चन बन जाएगा, gst कौन सा टैक्स है? आप कहोगे सर डायरेक्ट टैक्स में कौन कौन से टैक्स आते हैं? तो बेसिकली बेटा यहाँ पे आपका आता है इनकम टैक्स। कौन सा आता है? Income tax, okay. और भी टैक्स आते हैं जो कि हम नीचे डिस्कस करेंगे, ठीक है। यानी कि gst आपका Indirect Tax है। अब दोस्तों gst आपने सुना होगा, बहुत टाइम बहुत पुराना नहीं है, इंडिया में नया नया आपका आया हुआ है, यानी अभी भी बहुत लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं। तो पहले टैक्स क्या होता है वो जानेंगे, कितने टाइप के टैक्स होते हैं वो जानेंगे, फिर आप लोग डिटेल में आगे समझते जाओगे, ठीक है। अब दोस्तों आगे आते हैं, सबसे पहले व्हाट इज टैक्स, ठीक है। तो यहां पे ध्यान देना कि इन सिंपल पढ़ते हैं सिंपल वर्ड के अंदर, टैक्स इज नथिंग, टैक्स ऐसा कुछ नहीं है, बट मनी यानी कि पैसा है, that people have to pay, ठीक है, to the government which is use to provide public services. यानी कि टैक्स एक टाइप का पैसा है जो कि पब्लिक यानी कि जनता गवर्नमेंट को पे करती है, जिसके बदले में ग-, पब्लिक को इनडायरेक्ट सर्विस मिलती है। जैसे सरकार रोड बनवा देती है, डैम बनवा देती है, ठीक है, तो आपको ये सारी सर्विसेज मिलती है इनडायरेक्ट तरीके से। कोई भी आपको डायरेक्ट बेनिफिट नहीं मिलता है टैक्स के बदले में। अब बात को समझियो, जब भी हम लोग टैक्स पे करते हैं तो टैक्स के बदले में कोई भी डायरेक्ट बेनिफिट सरकार हमको नहीं देती है। जो भी बेनिफिट हमको देती है वो इनडायरेक्ट बेनिफिट होता है, यानी इनडायरेक्ट तरीके से सबको फायदा होता है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा टेक्निकल वर्ड्स में लिखा गया है कि टैक्स क्या होता है, क्योंकि मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। Tax is may be defined as a pecuniary burden. Pecuniary burden का मतलब होता है पैसों का भार। किसका भार? पैसों का एक भार होता है, ठीक है। ये डाउन अपॉन इंडिविजुअल्स, यानी कि जो इंसानों के ऊपर लगता है, प्रॉपर्टीज के ऊपर लगता है, टू सपोर्ट द गवर्नमेंट, यानी गवर्नमेंट को सपोर्ट करने के लिए, गवर्नमेंट को सपोर्ट करने के लिए जो पैसों का भार इंसानों के ऊपर लगता है या फिर किसके ऊपर लगता है, प्रॉपर्टी ओनर्स, जिनके पास में प्रॉपर्टी है उनके ऊपर जो टैक्स लगता है, ठीक है। और payment exacted by legislative authority, यानी कि ये आपको देना किसको पड़ता है, गवर्नमेंट के अथॉरिटीज को देना पड़ता है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को जमा करना पड़ता है, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे दोस्तों मैंने एग्जांपल आपको इनकम टैक्स का ये दिया है। अब आपका भैया इनकम टैक्स एक डायरेक्ट टैक्स होता है, ऐसे ही आपका gst डिपार्टमेंट भी होता है जहाँ पे आपको gst टैक्स पे करना होता है, ठीक है। और tax is not a voluntary payment और डोनेशन, ये कोई वॉलंटरी पेमेंट नहीं है कि भैया सबको देना है, समझ आ गया। टैक्स यानी कि देखो वारंटी होता है कि भैया आपकी इच्छा हो चाहे ना हो, ठीक है। अगर आपने इनकम कमाई है या फिर आपने कोई सामान खरीदा है तो आपको उसके ऊपर टैक्स देना पड़ेगा, कोई भी इससे बच नहीं सकता है अगर आप उस लिमिट के अंदर आते हो तो, ठीक है, ये हो गया। और डोनेशन बट इन्फोर्स्ड, यानी कि ये आपके ऊपर जबरदस्ती लगा दिया गया, इन्फोर्स यानी कि करना ही पड़ेगा। अगर आपने कोई सामान खरीदा, मैंने फोन खरीदा, मुझे इसके ऊपर टैक्स इन्फोर्स्ड है, देना ही पड़ेगा, हम इससे बच नहीं सकते हैं, ठीक है, ओके। ऐसा नहीं है कि ये वॉलंटरी पेमेंट है, हमारी इच्छा होगी तो हम देंगे, नहीं होगी तो नहीं देंगे। ये वॉलंटरी पेमेंट नहीं है, ना ही कोई आपका डोनेशन है, ये क्या है, इन्फोर्स्ड कंट्रीब्यूशन है, जो कि आपको फोर्स करता है कि आपको देना ही पड़ेगा। Exacted pursuant to legislative authority, income tax या फिर जो भी टैक्स का डिपार्टमेंट अथॉरिटी है उसको देना पड़ेगा। दोस्तों ये जो मैंने आपको बताया है ना, ये जो मैंने आपको बताया है ये थोड़ा टेक्निकल लैंग्वेज है, ओके। एंड जो मैंने आपको नीचे बताया है वो आपका बहुत सिंपल लैंग्वेज है, यानी टैक्स यानी कि एक प्रकार का पैसा जो कि हमारे देश के लोग हमारे देश की सरकार को देते हैं, बदले में इनडायरेक्ट बेनिफिट्स इंजॉय करते हैं, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे ध्यान दो, टैक्स जो होता है वो दो टाइप का होता है, एक होता है आपका डायरेक्ट टैक्स, क्या होता है जी, डायरेक्ट टैक्स होता है, एक होता है आपका इनडायरेक्ट टैक्सेस, ठीक है। कहोगे सर जी gst कहाँ गया, हम लोग तो gst पढ़ रहे थे। बेटा ये आपके वही आपको मैं समझाऊंगा आगे, ठीक है। अब दोस्तों person pay tax from own pocket, यानी कि जब कोई इंसान अपने जेब से पैसा पे करता है, ठीक है, person pay tax from the own pocket, ठीक है। इसके एग्जाम्पल क्या क्या देखिए हो, income tax, corporate tax, capital gain. अब दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि कैपिटल गेन क्या होता है, ठीक है। अगर आपके पास में कोई प्रॉपर्टी है एंड आप भैया बड़ी प्रॉपर्टी है या फिर कोई कैपिटल एसेट्स है, यानी कैपिटल एसेट्स क्या होता है, जिसको आप एक साल से पहले कभी बेच नहीं सकते, जिसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है। अगर आप उसको बेचते हो एंड आपको जो प्रॉफिट होता है, मान लो आपका कोई घर था, आपने उसको दस लाख का खरीदा था एंड आपने उसको दो साल बाद पंद्रह लाख का बेच दिया, तो भैया आपको जो पांच लाख का प्रॉफिट हो गया वो आपके लिए क्या है, कैपिटल गेन है। तो पांच लाख के ऊपर आपको टैक्स देना पड़ेगा, ये हो गया कैपिटल गेन। तो ये सब के सब आपके क्या है, आपके एक तरीके से डायरेक्ट टैक्सेस में आता है। इनकम टैक्स जो बहुत बड़ा एग्जाम्पल है, income tax is a direct tax, ठीक है, जो कि पर्सन को अपनी पॉकेट से देना पड़ता है, अपनी जेब से देना पड़ता है। यानी अगर आपका टैक्स है तो भैया आपको ही देना पड़ेगा, समझियो, कोई और आपके बदले में नहीं देगा। यानी कि इस टैक्स को एक इंसान दूसरे इंसान के बदले नहीं दे सकता, इस इंसान को आप इस टैक्स को आप ट्रांसफर नहीं कर सकते हो, यानी कि शिफ्ट नहीं कर सकते हो। और आपका आता है indirect tax, person collect tax from customer. यहाँ पे क्या होता है, जो पर्सन होगा वो टैक्स को कस्टमर से कलेक्ट करेगा एंड पे कर देगा गवर्नमेंट को। मानो भैया मेरी मोबाइल की दुकान है, क्या है, मेरी मोबाइल की दुकान है, हम मोबाइल बेच रहे हैं, कोई हमसे सामान खरीदने आया तो जो हमसे सामान खरीदने आया उसको हम सामान बेचेंगे, उससे टैक्स का पैसा वसूलेंगे, कलेक्ट करेंगे और गवर्नमेंट को जमा कर देंगे। यही हो गया आपका Indirect Tax. यानी कि हो इसमें क्या होता है ना कि आप अपने टैक्स को शिफ्ट कर सकते हो, आपका टैक्स कोई और जमा कर रहा है, लेकिन यहाँ पे अगर आपका टैक्स है तो आप अपने टैक्स को शिफ्ट या फिर ट्रांसफर नहीं कर सकते। यहाँ पे अपने टैक्स को शिफ्ट भी कर सकते हो और ट्रांसफर भी कर सकते हो, ठीक है। एग्जाम्पल दोस्तों यहाँ पे देख रहे हो कि लिखा हुआ है वैट। क्या आपको कहोगे सर ये काटा क्यों है आपने? बेटा मैं बताता हूँ क्यों काटा है। पहले आपका दिया हुआ है वैट, वैल्यू एडेड आपका टैक्स हो गया, ठीक है, फिर सर्विस टैक्स, फिर एक्साइज ड्यूटी, फिर कस्टम एटसेट्रा। ये दोस्तों ये जितने भी टैक्स है ना ये Indirect Taxes के नाम है। यानी कि gst आने से पहले इतने प्रकार के टैक्स रखते थे, ठीक है। एक आपका हो गया वैट, वैल्यू एडेड टैक्स, फिर आपका हो गया सर्विस टैक्स हो गया, फिर आपका हो गया एक्साइज ड्यूटी हो गया, फिर आपका कस्टम ड्यूटी हो गया, फिर आपका सेल टैक्स हो गया। इतने सारे टैक्स रखते थे भाई साहब। अब तुम कहोगे सर कि gst क्यों आया बेटा? gst इसलिए आया, एक एग्जांपल मैं आपको देता हूं, ठीक है, एक मैं आपको एग्जांपल देता हूं कि दोस्तों अब gst आने का रीजन क्या था। मान लो कि आप कोई सामान खरीदने गए, ठीक है, तो एक सामान है, इसके ऊपर वैट भी आ गया है, ठीक है, इसके ऊपर एक्साइज ड्यूटी भी आ गया है, इसके ऊपर दोस्तों आपका क्या बोलते हैं सेल टैक्स भी आ गया है। कहोगे सर ये होता क्या है? तो मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल और समझाता हूँ, समझो। मान लो जब मैंने इसको बनाया तो इसको बनाने पे मुझे जो टैक्स पे करना पड़ेगा उसको मैंने कहा एक्साइज ड्यूटी। मैंने इसको बनाया बिहार में, बेचना है यूपी में, तो बिहार से यूपी जाने के लिए मुझे सेल टैक्स देना पड़ेगा।
ठीक है ना। फिर दोस्तों मैंने यूपी से क्या बोलते हैं इसको अमेरिका एक्सपोर्ट कर दिया तो कस्टम ड्यूटी पे करना पड़ गया। यानी एक ही सामान के ऊपर कितनी बार टैक्स लग गया है, इतनी बार टैक्स लग गया है। और सुनो, उतने सारे डिपार्टमेंट्स और सबके टैक्स को जमा करने की डेट भी अलग अलग है। यानी बेचारा एक इंसान सामान बनाए, उस पर टैक्स दे, उसको यहाँ से वहां लेके जाए, फिर टैक्स दे बेचारा, उसके बाद उसको बाहर कहीं और बेचे फिर भी टैक्स दे, तो यानी कि कितना टैक्स वो पे करेगा। चलो अगर टैक्स लेना भी है तो एक बार में टैक्स वसूल लो, बार बार टैक्स ये आप सुनो, जितने सारे टैक्स उतने सारे डिपार्टमेंट और सबको जमा करने की डेट भैया अलग अलग होती थी। और सुनो, इनके टैक्स हर स्टेट में इनका परसेंटेज भी अलग अलग हुआ करता था, यानी हर स्टेट हर राज्य अपने हिसाब से डिसाइड करते थे कि भैया कितना इनका परसेंटेज होना चाहिए, घटाते या बढ़ाते जाते थे। अब सोचो आप बेचारे बिजनेसमैन सामान बनाए हो और पता चला कल को टैक्स बढ़ गया, कल को टैक्स घट गया, तो आप तो इसी टेंशन में मर जाओगे ना कि सामान बना के बिजनेस करें कि टैक्स डिपार्टमेंट को टैक्स जमा करते रहें, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी दिक्कत है। इसीलिए इंडिया में प्रपोज किया गया वन नेशन वन टैक्स, कि भैया एक देश है तो हर देश के अंदर एक ही टैक्स लगना चाहिए, ठीक है। एग्जाम्पल, जब मैं पहले एक बार पिज्जा खाने गया तो उस पिज्जा के ऊपर चार पांच टैक्स लगे हुए थे, एक्साइज ड्यूटी, वैट, से टैक्स, तीन चार टैक्स था, सबका परसेंटेज अलग अलग था, ठीक है। अब जब भी मैं जाता हूं तो केवल gst एक टैक्स लगा होता है। तो भैया मुझे पता है कि gst 6% है, 9% है, 18% है, 28% है, मुझे पता है। तो कितना मैं टैक्स दे रहा हूं, कितना मार्केट में टैक्स चाहिए मुझे पता है, तो डाउट होने के चांसेस भी नहीं है। एक डिपार्टमेंट हो गया है और आराम से टैक्स को टैक्स भैया जमा भी किया जा सकता है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया। अब दोस्तों ये जो आपके जितने भी टैक्सेस हैं ये इनको हटा हटाया नहीं गया, इनको मिला के एक टैक्स बना दिया गया है, यानी कि वैट हटाया नहीं गया है, सर्विस टैक्स हटाया नहीं गया है, सबको मिला के क्या किया गया है ना, gst बना दिया गया है। क्या बना दिया गया है? GST, goods and service tax. तो भैया एक क्वेश्चन और बनता है कि जो आपका gst होता है वो लगता किस पे? वो लगता है गुड्स के ऊपर, ठीक है, या फिर सर्विस के ऊपर। अगर कोई भी गुड्स है या फिर सर्विस है तो भैया इसके ऊपर gst लगता है। अब gst कौन सा टैक्स है? Indirect टैक्सेस है, ठीक है, ओके, ये आपको समझ में आ गया। यानी कि ये सब हटा, ये सबको हटा के gst आ गया आपका। अब दोस्तों gst के भी टाइप्स होते हैं, आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी, ये क्या होता है भाई साहब, ये हम लोग आगे समझेंगे, ठीक है। अब दोस्तों पहले हम लोग पढ़ेंगे कि डायरेक्ट टैक्स क्या होता है, ठीक है। ऊपर अपना क्या दिया हुआ था, कहोगे सर आपने इतना ज्यादा केवल डिस्कस किया Indirect Tax के ऊपर, आपने डायरेक्ट टैक्स पर डिस्कस नहीं किया, क्योंकि बेटा आपको अलग से इनकम टैक्स पढ़ना है। इनकम टैक्स आपका अलग से ही सब्जेक्ट है जहां पे आपको डायरेक्ट टैक्स क्या होता है डिटेल में पढ़ना होगा, ठीक है। तो यहाँ डिस्कस करते हैं what is direct tax, ठीक है। तो भैया डायरेक्ट टैक्स आपका इसका बहुत बड़ा एग्जाम्पल क्या है, इनकम टैक्स, ठीक है। Direct tax include those assessed upon, ये प्रॉपर्टी पे लगता है, पर्सन्स पे लगता है, बिजनेस पे लगता है, बिजनेस की इनकम पे लगता है, ठीक है। यानी कि एक तरह से इनकम टैक्स आपका कौन सा टैक्स है, बिजनेस की इनकम हो चाहे इंसान की इनकम हो, इनकम के ऊपर जो टैक्स लगता है वो आपका डायरेक्ट टैक्स होता है। प्रॉपर्टी पे जो टैक्स लगता है वो आपका डायरेक्ट टैक्स होता है, ठीक है। बाई Indirect Tax जो होता है वो कमोडिटी, कमोडिटी का मतलब होता है गुड्स के ऊपर, लेविड का मतलब होता है लगना, इसका मतलब क्या होता है लगना। Indirect Tax क्या होता है, जो लगता है वो कमोडिटी पे लगता है before they reach to customer, customer के पास पहुंचने से पहले जो भी टैक्स लगता है सामान के ऊपर उसको कहा जाता है Indirect Tax, ठीक है। आज इसका नाम क्या है, GST, goods and service tax, ठीक है। अब दोस्तों अकॉर्डिंग टू डाइटन, भैया डाइटन के हिसाब से direct tax is really a tax which is paid by person on whom it is legally imposed, यानी कि डायरेक्ट टैक्स एक ऐसा टैक्स होता है वही इंसान पे करता है जिसके ऊपर इंपोज यानी कि लगाया जाता है। समझ में आ गया? डायरेक्ट टैक्स एक ऐसा टैक्स होता है इंपोज यानी जिसके ऊपर लगाया जाता है वही पे करता है, कोई और पे नहीं कर सकता, ठीक है। And the burden of which can not be shifted, मैंने क्या कहा था, इसका जो बर्डन है, आप कहोगे सर बर्डन, बर्डन मतलब होता है भार, यानी टैक्स का जो भार है वो किसी और के ऊपर आप शिफ्ट नहीं कर सकते हो, ठीक है। Okay, to any other person, the person from whom it is collected, ठीक है, can not shift its burden to anybody else, यानी कि जिससे ये पैसा वसूला जाया है वो अपने बर्डन को किसी और के ऊपर शिफ्ट नहीं कर सकता। मान लो मैं इनकम कमाया हूं, मैं कहूं सरकार से भैया मैं टैक्स नहीं पे कर पाऊंगा, मेरे बदले मेरा दोस्त टैक्स पे करेगा, तो ऐसा पॉसिबल नहीं होता है, ठीक है। Thus the impact the initial, और एग्जाम्पल के तौर पे कोई है बिजनेस किया, टैक्स नहीं पे किया, भाग गया, तो भैया क्या उसके परिवार से टैक्स को वसूला जाएगा? ओके बताओ, ऐसा तो नहीं होगा ना, क्योंकि यहाँ पे क्या होगा, जो कमाया है इनकम उसी को टैक्स देना पड़ेगा, ठीक है, ये हो गया। Thus the impact the initial first burden and the incidence the ultimate burden of tax is on the same person, यानी टैक्स लगता भी उसी इंसान पे ऊपर है जिसको पे भी उसी इंसान को करना पड़ता है। टैक्स का बर्डन और इंसिडेंस दोनों एक ही इंसान के ऊपर होता है, ठीक है। The tax payer is the tax bearer, tax payer tax bearer भी होता है, यानी जो टैक्स पे किया है उसी को टैक्स भरना पड़ता है। ओके, एग्जाम्पल हो गया, इसको याद रखना। इनकम टैक्स आपका डायरेक्ट टैक्स है, wealth tax, property tax, estate duties. आप कहोगे सर ये क्या है, बहुत बड़ा मेरा एम्पायर है, यानी बहुत बड़ा मेरा विला है, तो विला के ऊपर आपको टैक्स देना पड़ेगा। आप मान लो कि आप भैया पुराने राजा महाराजा के घराने से थे, आपके भैया कोई महल टाइप का घर है, तो आपको उसके ऊपर टैक्स देना पड़ जाएगा सरकार को। कैपिटल गेन हो गया आपका, फिर कैपिटल लेवी में भी इंक्लूडेड, ये भी आपका हो गया, ठीक है। अब दोस्तों यानी कि इनकम टैक्स एक ऐसा टैक्स होता है जो कि इनकम के ऊपर, प्रॉपर्टी के ऊपर, वेल्थ के ऊपर, संपत्तियों के ऊपर लगता है, ठीक है। डायरेक्टली इनडायरेक्टली ये क्या बोलते हैं आपका इनकम के ऊपर ज्यादा लगता है, ठीक है। तो इनकम टैक्स एक डायरेक्ट टैक्स होता है जिसके ऊपर लगता है उसी को देना पड़ता है, ठीक है।
अब इसका पढ़ते हैं एडवांटेज, भैया इसके फायदे क्या क्या हैं। तो इसके फायदे आपके लिए नहीं, सरकार के लिए क्या क्या फायदे हैं सुनो। पहला जस्टिफिएबल। अब सिंपल सी बात है, किसी भी देश की सरकार को क्या चाहिए, पैसा चाहिए। अगर भैया पैसा नहीं होगा तो वो उस देश के अंदर डेवलपमेंट कैसे करेंगे, ठीक है। डेवलपमेंट करना होगा आपको, एंड भैया वहां पे रोड बनाने होंगे, डैम बनाना होगा, ब्रिज बनाना होगा, ठीक है, पुलिस को पैसा देना है, मिलिट्री को पैसा देना है, पैसा आएगा कहाँ से, ठीक है। तो भैया जस्टिफिएबल का मतलब होता है, ठीक है, इसका मतलब ये तो एक मैंने एक अपने आप से बता दिया। पहला आपका है जस्टिफिएबल, ठीक है, इसका मतलब है direct taxes are based on taxable capacity and their burden is justifiable distributed. दोस्तों इसका क्या मतलब होता है कि जो जो टैक्स होता है ये आपकी कैपेसिटी के हिसाब से लगता है, यानी कि आप उतना पे कर, यानी आपके अगर इतनी इनकम है तभी आपको इतना टैक्स पे करना है, इनकम नहीं है टैक्स नहीं पे करना है। यानी कि direct tax are based on a taxable capacity, यानी ये आपकी कैपेसिटी के हिसाब से होता है, and their burden is justifiably distributed, यानी इतनी इनकम होगी तो इतना टैक्स पे करना होगा, इनकम नहीं तो टैक्स भी नहीं, इनकम चाहिए तो टैक्स भी ज्यादा, ठीक है। फिर दोस्तों प्रोग्रेसिव होता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, एग्जाम में पूछता है कि इनकम टैक्स कौन सा टैक्स है, प्रोग्रेसिव है, प्रपोर्शनल है, ठीक है, क्या, एंड दोस्तों दो तीन ऑप्शन आपका और दिया जाता है, ठीक है। अब प्रोग्रेसिव का मतलब क्या होता है, जैसे जैसे इनकम बढ़ती जाएगी टैक्स का जो परसेंटेज है वो बढ़ता जाएगा, ज्यादा इनकम ज्यादा टैक्स, कम इनकम कम टैक्स, ठीक है। लेकिन gst जो होता है वो प्रोग्रेसिव नहीं होता है, ये आपका डायरेक्ट टैक्स की बात हो रही है ना, जो भी आपका gst होता है वो प्रोग्रेसिव नहीं होता, वो फिक्स्ड होता है। क्या होता है, फिक्स्ड होता है, यानी कि वो कंफर्म है कि इतना ही लगेगा, ठीक है। एक सामान खरीदो चाहे दस सामान खरीदो, अट्ठारह परसेंट का gst है तो अट्ठारह परसेंट ही लगेगा, दस तो खरीदने पे ज्यादा gst नहीं लग जाएगा, ठीक है, ये आपका हो गया। फिर प्रोग्रेसिव होता है, taxes are progressive as higher rate of taxes on higher income, income ज्यादा टैक्स ज्यादा। फिर आता है सर्टेन का मतलब क्या है, government can estimate the proceed from taxes and balance its income and expenditure, assessee is also certain about amount, यानी कि ये सर्टेन होता है कितना आपको देना है, ये पहले से पता रहता है कि भैया अगर आपकी इतनी इनकम होगी तो इतना ही टैक्स आएगा, ज्यादा नहीं आएगा, कम नहीं आएगा, सर्टेन होता है, सब कुछ फिक्स होता है, ठीक है। इलास्टिक, दोस्तों इलास्टिक का क्या मतलब है यहाँ पे, direct taxes are elastic in sense that high proceed to government become possible only increasing the rate of these taxes, यानी कि सरकार चाहे तो इसको इलास्टिक बढ़ा सकती है और घटा भी सकती है। सरकार को अगर इनकम ज्यादा कमाना है, सरकार क्या करेगी, टैक्स के परसेंटेज को बढ़ा देगी तो आपसे ज्यादा पैसा वसूलेगी टैक्स के फॉर्म में, ठीक है। फिर आता है productive, direct taxes are productive as in short run this do not affect productive capacity, यानी कि आपके देश में कितना प्रोडक्शन हो रहा है, जीडीपी कितनी है, उसको ये डायरेक्ट शॉर्ट टर्म में अफेक्ट नहीं करती है। लेकिन अगर लंबे समय तक इसको देखा जाए तो इसका इफेक्ट बहुत ज्यादा होता है, क्योंकि इंसान की इनकम के ऊपर सीधे इसका असर पड़ता है। भैया टैक्सेस की मदद से इंसान की इनकम कम हो जाती है, ठीक है, okay. And indirect taxes have larger impact on productive capacity. तो भैया सुन लो, जो डायरेक्ट टैक्सेस होते हैं शॉर्ट टर्म में उनका इंपैक्ट कम होता है प्रोडक्शन एक्टिविटीज के ऊपर, लेकिन Indirect Taxes का इंपैक्ट ज्यादा होता है, क्योंकि Indirect Taxes किस पे रखते हैं, गुड्स और सर्विस पे रखते हैं, तो इसीलिए इंपैक्ट भी ज्यादा होता है। फिर distributive justice, direct taxes are based on principle of distributive justice as they help in reducing the glaring inequality of income and wealth. इसका क्या मतलब है, हमारे समाज के अंदर गरीब है और अमीर है, ठीक है, तो गरीब और अमीर का भेदभाव दूर करने के लिए ये एक जस्टिस का काम कर रहा है कि अमीरों से ज्यादा टैक्स वसूलो, ज्यादा इनकम ज्यादा टैक्स, और उससे इनडायरेक्ट तरीके से गरीब लोगों की क्या करो, मदद करो, उनके लिए स्कीम चलाओ, बेनिफिट्स होंगे, ठीक है, ये आपका हो गया। अब दोस्तों आपका आता है आर्बिट्रेरी। आर्बिट्रेरी का मतलब क्या होता है, the rate of taxes are arbitrary fix by the government, यानी कि गवर्नमेंट कितने टैक्सेस लगेंगे इसको फिक्स करती है। The rate of income tax depend upon the political will rather than justification. ये दोस्तों Indirect Taxes का डीमेरिट है। कभी-कभी सरकार खुन्नस में आ जाती है, कहते हैं नहीं भैया हमको ज्यादा टैक्स वसूलना है। तो भैया ये कभी-कभी होता क्या है ना, सरकार किस टाइप की है, सरकार का डिसीजन कैसा है, उस पर भी डिपेंड करता है। इसीलिए कहा गया आर्बिट्रेरी, ये पॉलिटिकल will कि सरकार क्या चाहती है इस बात पे ज्यादा डिपेंडेंट होता है, ना कि जो चीज जस्टिफाइड है। भैया एक देश एग्जाम्पल पाकिस्तान के अंदर इस समय बहुत ज्यादा टैक्सेस है, वहां की जनता मर रही है, लेकिन कोई भी तो भी सरकार को कोई फर्क नहीं पाया। तो ये एक आप सोचो सरकार बस वसूल है ये टैक्स, सौ सौ परसेंट तक टैक्स लगा के बैठे हुए हैं भाई साहब, इतनी महंगाई है इस समय आज के टाइम पे। तो यानी कि पॉलिटिकल वे सरकार क्या चाहती है, इस बात से टैक्सेस के परसेंटेज को भी घटाया बढ़ाया जाता है। तो ये कहीं ना कहीं आपके देश के लोगों के लिए खतरनाक साबित हो सकता है। फिर आता है इवेजन। टैक्स इवेजन का मतलब होता है लोग टैक्स की चोरी करते हैं। क्या करते हैं, अब देखो सरकार भैया हम कमाए इनकम, हम करें मेहनत, ठीक है, और सरकार हमारी इनकम पे हमसे टैक्स मांग रही है। तो बहुत लोग भैया टैक्स को बचाने के लिए अपने इनकम की चोरी करते हैं। जब कम इनकम दिखाओगे तो कम टैक्स पे करना पड़ेगा, तो लोग बेफालतू के खर्चे दिखाते हैं, बेफालतू के एक्सपेंडिचर दिखाते हैं, लॉस दिखाते हैं बिजनेस के अंदर। क्यों दिखाते हैं? होता नहीं है, जिससे टैक्सेस को बचा सके, टैक्स ना देना पाए, इसको कहते हैं टैक्स इवेजन। टैक्स इवेजन एक ऐसा तरीका है जहां पे लोग अपनी इनकम को छुपा लेते हैं, ठीक है। बहुत सारी टेक्निक्स होती हैं, ठीक है, जिसे इनकम को छुपा लेते हैं, और जिसे इनकम छुपा दोगे या घटा दोगे, इनकम कम तो टैक्स भी कम देना पड़ जाएगा। वही क्या है, डायरेक्ट टैक्सेस इनकरेज, अगर जितने भी डायरेक्ट टैक्स हैं वो इनकरेज करता है टैक्स पेयर को कि वो अपनी इनकम को छुपाए, and leads to black money. अब इनकम छुपा लोगे, मान लो हम दुकान खोल के बैठे हैं और क्या बोलते हैं सामान बेचे और दिखाए नहीं कि सामान बेचे हैं, जब दिखाए नहीं कि सामान बेचे हैं, इनकम जो हुई उस पर टैक्स भी नहीं पे करेंगे, तो वो क्या हो गया एक तरीके से ब्लैक मनी हो गया। सब लोग कहता है ना कि sir what is black money, लोगों को लगता है गलत काम करके जो पैसा कमाया गया उसको ब्लैक मनी कहते हैं। बेटा ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आपने पैसा चाहे कैसे भी कमाया हो, उस पैसे के ऊपर अगर आपने टैक्स नहीं पे किया है तो वो होता है black money. And black money का ज्यादा यूज गलत कामों के लिए किया जाता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि अगर आपने गलत काम करके पैसा कमाया है तो वही ब्लैक मनी है, ठीक है, बल्कि अगर उस पैसे के ऊपर टैक्स नहीं पे किया गया है तो वो होती है ब्लैक मनी, ठीक है। ये हो गया। एंड दोस्तों tax payer maintain bogus account and do not pay the taxes, यानी कि आपको बेफायदू के अकाउंट दिखाएंगे, खर्चे दिखाएंगे एंड टैक्सेस नहीं पे करेंगे, सिंपल सी बात है। फिर रिड्यूसिंग सेविंग, भैया एक इंसान की जो सेविंग होती है वो घट जाती है। हमने इनकम कमाया, हमारी इनकम में टैक्स देना पड़ जाए तो हमारी सेविंग्स क्या हो जाएंगी भाई साहब, घट जाएंगी ना। तो भैया कहीं ना कहीं बहुत सारे कंट्रीज ऐसे हैं जहां पे आपके इनकम के ऊपर टैक्स नहीं आया था। तो अगर आपको पता है कि ऐसी कौन सी कंट्री है जहां पे इनकम के ऊपर टैक्स नहीं आया था तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर से करना, ठीक है। अब दोस्तों एंड दोस्तों वो कंट्री बहुत ज्यादा फेमस आती है, बहुत ज्यादा फेमस आती है, ठीक है, ओके। द अब देखो यहाँ पे क्या कहा है, the higher the rate of direct taxes reduces the saving capacity of the people. जितना टैक्स ज्यादा होगा उतना लोगों के सेव करने की कैपेसिटी कम हो जाएगी, तो लोगों के सेव करने की कैपेसिटी को घटा देता है डायरेक्ट टैक्सेस, ठीक है। फिर दोस्तों लिमिटेड टैक्स बेस, इसका क्या मतलब होता है, ठीक है। Direct taxes do not reach all, they cover only part of society salaried cash. यानी कि देखो डायरेक्ट टैक्स जो होता है ना वो सबके ऊपर नहीं लगता, यानी कि जो पैसा कमाए हैं, जिनकी सैलरी आई है, इनकम हुई है, उन्हीं के ऊपर लगता है, इसीलिए ये क्या है, लिमिटेड होता है। लेकिन Indirect Tax क्या होता है, चाहे आप इनकम कमाओ चाहे ना कमाओ, आपने कोई सामान परचेस किया, मोबाइल हो गया, साबुन हो गया, कुछ भी हो गया, तो आपको टैक्स देना पड़ जाएगा। Indirect Tax जो होता है वो सबके ऊपर लगता है, लेकिन डायरेक्ट टैक्स जो होता है उन्हीं के ऊपर लगता है जिनको इनकम हुई है, जिनको तनख्वाह मिल रही है, उनके ऊपर लगता है, ठीक है। Business cash avoid and evade direct taxes by manipulating account. जो बिजनेस करते हैं वो लोग भैया बहुत सारे तरीकों से अपने अकाउंट्स में छेड़छाड़ करके टैक्सेस को बचाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। ये हो गया। अब दोस्तों आप अपना जो नेक्स्ट पार्ट है वो क्या अपना Indirect Taxes है, जिसको हम लोग भैया अपने नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे। होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि डायरेक्ट टैक्सेस क्या होते हैं, उसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज आपको बहुत ही अच्छे तरह से समझ में आ गए होंगे। एक एक पॉइंट आपके बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपके एग्जाम में कोई भी पॉइंट उठा के आपसे क्वेश्चन पूछ देगा कि कौन सा इसका एडवांटेज है, कौन सा इसका डिसएडवांटेज है। आपको मैक्सिमम क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम में कैसे पूछेगा, आपके थिंकिंग एक्सपीरियंस पे पूछेगा कि आपकी थिंकिंग कितनी अच्छी है, ठीक है। तो भैया आप, आप उसके हिसाब से आंसर कर पाओगे, ठीक है। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में। Thank you so much.